दोस्तों, आज मैं बलिया में हूं और बलिया के चिलकहर ब्लॉक के मरगू गांव में, और कुछ यहाँ आज विशेष देखने को मिला है। कुछ बाहर से लोग आए हुए हैं और सोलर प्लांट के बारे में जानकारी देने के लिए और किस तरीके से जो है सोलर को बढ़ावा दिया जा सकता है, इस पर सरकार भी तमाम तरीके की सब्सिडी दे रही है और इसमें लोग काफ़ी जागरूक हो रहे हैं और इस चीज़ को गांव-गांव रूरल एरिया तक पहुंचाया जा रहा है। और प्रोजेक्ट जो है किस तरीके से ये यहाँ पे तैयार किया जा रहा है, मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये जो है टेम्पू खड़े हुए हैं, ये सारे Solar panel से संचालित होते हैं, कोई बिजली नहीं लगता है। तो उस पर यहाँ एक कार्यक्रम था, उस कार्यक्रम में मैं आया हूँ और चीफ गेस्ट है, मैं इनसे जानता हूँ, परिचय लेता हूँ और इसके बारे में आपको जो है बताता हूँ कि क्या कुछ इस इनका प्लान है और क्या कैसे इस प्लान को आगे बढ़ाया जाएगा। वीडियो में बने रहिएगा, मैं इनसे बात करता हूँ। मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
ओके, धन्यवाद, आपने मुझे मौका दिया। मेरा नाम doctorAlokshrivtastav है और मैं वाशिंगटन डीसी से आया हूँ, अमेरिका की राजधानी से। वहाँ पे मैं करीब चौवालीस वर्षों से वहाँ पे हूँ और मुझे प्रोफेसर जी एन तिवारी और प्रोफेसर एम एस सोढ़ा के निर्देशन में आईआईटी में पीएचडी करने का सौभाग्य मिला। और प्रोफेसर महेंद्र सिंह सोढ़ा ने, जो कि सबसे सीनियर मोस्ट प्रोफेसर थे सारे आईआईटीज़ के, बाद में लखनऊ के भी वाइस चांसलर रहे, उन्होंने वहाँ पे solarenergycentre की स्थापना करी, जो कि उस समय और अभी भी विश्व में प्रमुख है। और उसमें सिर्फ सोलर नहीं बल्कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है, वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत, उन सभी पे वहाँ शोध कार्य होता है। प्रोफेसर तिवारी ने बहुत सारे पीएचडी प्रोड्यूस किए, उन्होंने काम किया। पर आईआईटी में जब भी है थोड़ा सा एकेडमिक इंटरेस्ट का है, वहाँ पे जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं रूरल एरिया में, वो सिस्टम कैसे काम करे, उसके लिए इन्होंने ये यहाँ पर स्थापना करी। इसकी एक शाखा बनारस में भी है और आप देखेंगे कि किस तरह एक बंजर भूमि है यहाँ पर, बंजर भूमि का उन्होंने किस तरह उपयोग किया, ये नहीं कोई खेती की ज़मीन थी। और ये सिर्फ सौर ऊर्जा पे भी नहीं है बल्कि जो और ऊर्जा है, बायोगैस है, उसका भी अब आपको अगर टूर देंगे तो वहाँ पे प्लांट है कैसे कि बायोगैस का। और जो ऊर्जा है वो सिर्फ जनरेट करने के लिए नहीं बल्कि ऊर्जा का कंजर्वेशन, उसका लॉस ना हो, उसके लिए भी यहाँ काफ़ी शोध कार्य हो रहा है। आप अगर वो घुमाएंगे कैसे इंसुलेशन वगैरह लगा है, कैसे जो है हीट और कूलिंग लूज़ ना हो, कैसे जो ज़मीन में गर्म पानी निकलता है उसका उपयोग किया जाए, आ, सोलर सेल हैं उनका कैसे उपयोग किया जाए, अंदर वहाँ ग्रीन हाउसेज हैं, वो आप देखेंगे कि कैसे विभिन्न मौसमों के अंदर जो अच्छी कॉस्ट की सब्जियाँ हैं, फल फूल हैं, उसको उपजाया जाता है। तो मुझे बड़ा गर्व है प्रोफेसर तिवारी के साथ रहने का कि मैं इतनी दूर से, हाँ मछली पालन भी है, तो मैं इतनी दूर से मैं आया हूँ क्योंकि मेरे हृदय में ये वैकल्पिक ऊर्जा ही बसती है।
जी जी जी।
हालांकि मैं कंप्यूटर साइंस के क्षेत्र में हूँ वहाँ पर, तो ये मैं देखने आया और मैंने बहुत सी नई चीज़ों को समझा। और सबसे जो बड़ा उपलब्धि है कि जो ग्राउंड रियलिटीज़ क्या है, मतलब ज़मीनी जो रियलिटीज़ क्या है, आईटीज़ में ठीक है शोध कार्य हो जाता है, क्या प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, कैसे जो है इंडिया में सब तरह की क्लाइमेट है, एक्सट्रीम क्लाइमेट है, कैसे लोकल क्लाइमेट के हिसाब से उन चीज़ों को डेवलप किया जाए, तो उसका हमने अध्ययन किया। उस पर कॉन्फ्रेंस थी, बहुत से लोग आए और मुझे बहुत खुशी हुई वहाँ पर आके।
आपको रिस्पांस क्या मिला? जैसे आप रूरल में एरिया में आए हैं, गांव में आए हैं, लोग तमाम जो है गांव के लोग मिल रहे हैं, युवा मिले होंगे, तो कहीं ना कहीं आपसे बात हुई होगी, तो इस गांव में आपको क्या रिस्पांस मिला, या के यहाँ लोग किस तरीके से जुड़ना चाहते हैं इससे?
अजी गांव का तो ऐसा है कि जो जो भारत की हॉस्पिटैलिटी है, जो उनका आतिथ्य सरकार है, उसका तो जवाब नहीं है दुनिया में, ठीक है ना। मैं तो बहुत घूमता भी रहता हूँ, तो बलिया के लोगों से सबसे मुझे बहुत प्रेम मिला, हम सबसे उनसे उनसे बातें हुई।
जी।
और यहाँ पे जो अटेंडेंस थे, जो करने वाले, वो बहुत बाहर से भी आए हुए थे, लोकल नहीं थे। उन्होंने यहाँ पे सीखा सबसे क्या क्या तकनीकों में चेंज हो सकता है, तो मुझे तो बड़ी खुशी है।
जी।
और आ, हम लोग पैदल चल के भी गए दूसरे फार्म में, लोगों से मिले, देखा कैसे पशुधन का अच्छा उपयोग किया जाए है। फॉर एग्ज़ाम्पल इन्होंने गौशाला वहाँ पे बनाई है और गौ के जन्म से लेके उसकी मृत्यु तक हर चीज़ का कैसे उपयोग किया जाए जो है, उसके दूध का कैसे उपयोग किया जाए, उससे जो गोबर निकलता है उसको गोबर गैस का कैसे यूज़ किया जाए बायोगैस में, उसके बाद उसका खाद में कंपोस्ट में कैसे किया जाए। मुझे यहाँ आके पता चला कि गौमूत्र में कुछ एंटी बायोटिक्स होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो मछलियाँ होती हैं वो इन्फेक्शन से मर जाती हैं, लेकिन अगर उन तालाबों में थोड़ा सा भी हल्का सा गौमूत्र डाल दिया जाए तो वो इन्फेक्शन उनको नहीं होता है।
जी।
और किस तरह लोकल चीज़ों को उसमें डाल के, जैसे कि चिकन वगैरह है, मुर्गी है, उनका जो बीट होता है उसको मुर्गियाँ, उसको मछलियाँ बड़े चाव से खाती हैं, तो वहाँ पे मुर्गी पालन भी होगा, उसको दाने को इस्तेमाल करेंगे खाने के लिए। और वहाँ पे ग्रीन हाउसेज बने हैं, तो बड़ी खुशी हुई मेरे को देख के।
जी।
और लोकल लोग जो हैं यहाँ पे, ना सिर्फ बलिया के बल्कि पूरे क्षेत्र के जो है कमिश्नरी के।
यहाँ पे एक फार्मर को, एक फार्मर यहाँ पर है, उसको हम लोग वहाँ का इंचार्ज बनाए हैं।
जी। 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 हम्म।
तो इस साल जो है, चूँकि बंजर ज़मीन था तो मछलियाँ पहले साल तो मर गई, क्योंकि बंजर ज़मीन उनके लिए जहर होता है जो है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जब एक साल के बाद जब बरसात के पानी से मट्टी बना तो कम से कम जैसे हम लोग तीन किलो डाले तो पंद्रह किलो हुआ जो है।
हम्म। जी।
तो ये हम लोग जब एक्सपेरिमेंट करना है कि बंजर भूमि में अगर हम जो है तीन चार साल तक कंटिन्यूअस पानी और मछली डालें, क्योंकि मछलियाँ मर जाती हैं तो भी वो मट्टी को मतलब जो है फर्टिलाइज़र बना देते हैं, जो आगे वाली मछलियाँ खाती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उसी तरह से है कि जैसे कि मनुष्य को ज़मीन में गाड़ दिया जाए तो फर्टिलाइज़र ज़मीन को कर देता है।
हम्म। हम्म।
चूँकि अब हम लोग धर्म से जोड़ देते हैं, इसलिए उस चीज़ में हम लोग कर नहीं पाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन बेसिकली जो है, जो पंच तत्व अधम शरीर है, ये हमारे मट्टी में ही जो मिल जाए, सब लोग गाड़ें तो गंगा पोल्यूशन नहीं होगा, क्योंकि गंगा में जला के फेंकते हैं, एग्जैक्टली है जो मतलब वायु प्रदूषण नहीं होगा जो मतलब।
हम्म। जी। जी। वायु प्रदूषण नहीं होगा। जी। जी।
और ज़मीन जैसे आज हम एक आदमी उगाड़ रहे हैं तो बीस साल बाद उसी पर दूसरे को उगाड़ सकते हैं।
हम्म।
तो ज़मीन की समस्या जो इसमें आपका देखे मुस्लिम में, क्रिश्चियन में, सब चीज़ में हो रहा है, वो समस्या का समाधान।
हम्म।
तो ब्रॉडर सेंस में अगर जब तक हम लोग गांव के लोगों को नहीं देंगे, और इसलिए मैं बच्चों का आठ तक का स्कूल खोला हूँ कि बच्चों को समझाना यहाँ पर आसान है, जो ये बातें कहेंगे और उसमें से पाँच परसेंट भी लड़के अगर इस चीज़ को मानेंगे तो बहुत सुधार हो जाएगा जो है।
हम्म। जी। जी।
और यहाँ पर एक हमारे जो है वर्मा जी हैं जो वेजिटेबल आजमगढ़ से लेकर यहाँ तक करते हैं, उनको हमने इंचार्ज बनाया है कि मैक्सिमम ज़मीन हम लोग यहाँ का जो लेफ्टेड है वो कैसे यूज़ करके हम बर्मिंग कंपोस्ट कैसे बनाएंगे।
जी। जी।
फिर इसके बाद जो उस बायोगैस से जो वेस्ट निकलता है वो मछलियों को खाने के लिए कैसे यूज, माने सेल्फ सस्टेन जिसको बोलते हैं, जिससे कि क्लाइमेट मतलब हमारा क्लीन रहे, इन्वायरमेंट क्लीन रहे, जिससे कि हम लोग आज परेशान, आज परेशान हैं, स्वस्थ नहीं हैं।
जी। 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 स्वस्थ रहें। जी। जी। हम्म।
स्वस्थ रहने के लिए, परेशान न होने के लिए हम लोग यहाँ पर एक मॉडल तैयार करना चाहते हैं।
रहने के लिए काम करो। जी जी। जी।
तो अब दू, दूसरी चीज़ क्या है कि यहाँ के गांव के लोग खाली लॉ पंडित हैं, लेना चाहते हैं, फ्री में सीखना भी नहीं चाहते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
सीखने के लिए कहते हैं कुछ दो तब हम सीखो।
जी।
तो समस्या ये हम फेस कर रहे हैं क्योंकि हम लोग का IT में ये सब सिस्टम नहीं था।
हम्म। हम्म।
फ्री में कंसल्टेंसी दिया तो ले लेते थे, यहाँ पर फ्री में लेने में कुछ मतलब बात तब है जौन बा जौन बा।
जी। जी।
ये
एक एक चीज़ और अ, दर्शक देख रहे हैं, जानना चाहेंगे कि जैसे आप फ्री में और लेने और देने की बात कही, तो कहीं ना कहीं यहाँ आपका विरोध भी होता होगा।
हाँ हाँ। विरोध तो सबसे विरोध यहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर कोई जलने वाले सबसे ज़्यादा यहाँ पर है कि आके कर क्यों रहा है।
जी। जी।
लेकिन उनको ये जानना चाहिए कि जब से ये बना है तब से इनकी ज़मीन आठ गुना दस गुना महंगा हो गया।
हाँ। हम्म।
वो वो दे, वो नहीं सोचा ये काहे आइले है, का करे अइले है।
हम्म। हम्म।
अरे हमने ना नेता बने के बा ना कुछ बने के लेवे, कुछ देवे ही के बा।
हम्म।
पेंशन से हम लोग यहाँ की तनख्वाह दे रहे हैं, पीएफ के पैसे से।
हम्म।
अब अगर यहाँ कह देंगे IT के प्रोफेसर में इतना पैसा मिला तो कहेंगे देखा सारा चोरी वोरी करके लाया है जो है।
हम्म। हम्म।
लेकिन उनको क्या पता कि हम लोग प्रोफेसर सिर्फ चालीस साल के IT के विदेश में गए हैं और कितने लोगों ने पैसा दिया है, चोरी चमारी का कोई पैसा यहाँ नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन लोग हमें पता बा कि एन जी ओ में तू का करता रहा, कहें कि एन जी ओ इतना बदनाम कर दिए हैं लोग, बलिया का नहीं पूरे देश का, कि मुश्किल हो गया है कि आने से आदमी का काम करने के लिए।
क्या कर रहे हम्म। हम्म। जी।
और हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ से न कुछ लेके आए हैं न कुछ लेके जाएंगे।
हम्म।
तो अल्टीमेटली माता पिता गुरु के नाम पर जो है अपने जीवन को जो भी करेगा, हम समझते हैं कि इससे बढ़कर दवाई कोई नहीं है जो है।
जी। जी, लास्ट में एक और सवाल होगा, जैसे आप यहाँ जो कर रहे हैं, आप अ, जो है इसमें अ, कुछ अगल बगल के गांव के लोग होंगे उसको रोजगार दे रहे हैं, या क्या आगे आपको करना है और कुछ द- हाँ।
हम्म। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ पाएंगे कि हमारे दो माने वीकली कमज़ोर, फाइनेंशियली कमज़ोर और शेड्यूल कास्ट के हैं, वो जो बहुत ईमानदार है उन्हीं को मैं रखा हूँ।
जी। जी।
कितने लोग अइले लोग, कितने लोग आलसी लोग अइले लोग जन हम उनके ऊपर डिपेंड नहीं रहते हैं।
हम्म।
यहाँ पर पाँच छः टीचर रखे हैं, अपनी आधी पेंशन उनको तनख्वाह देते हैं और कहते हैं कि बच्चों को पढ़ाओ सिखाओ जो भी है।
हम्म। हम्म।
मतलब अगर कुछ बात कहेंगे तो लोग कहेंगे ये बीजेपी के।
हम्म।
अब देखिए ये सूरज भगवान का कलर क्या है, हमारा येलोइश है।
हम्म। हम्म।
तो जब एलोइस ड्रेस पर बनाए, अगर एलोइस बांटे तो कहते हैं यार से बीजेपी के आदमी है।
हम्म।
ये गलत भावना है।
जी।
कभी कलर का जात धर्म नहीं होता है, पानी का जात धर्म नहीं होता है, किसी का धर्म नहीं होता है। ये जो बहके लोग हैं वो इस बात को लगाते हैं, हम लोग उसमें के नहीं हैं।
जी। ये जी, ये जो पीछे आपके टेंपू खड़े हैं, ये Solar energy से चलते हैं, तो कहीं ना कहीं आप का जो है ये तरीका है और इन लोगों को बुला के रोज़गार भी मिल रहा है और और फ्री ऑफ कॉस्ट बिजली भी नहीं खर्च हो रही है, तो कहीं ना कहीं बिजली का बचाव हो रहा है।
हाँ। हाँ।
तो इस तरीके से इन कई लोगों को यहाँ रोज़गार मिला है और ये कमर्शियल कुछ दिख रहा है कुछ।
अब देखिए देखिए देखिए, बिजली की समस्या आपको पता है, बलिया में जितने ई रिक्शा चलते हैं रात को चार्ज होते हैं और दिन में शाम को आते थे आपको मना कर देते हैं कि चार्ज नहीं मैं नहीं ले जाऊंगा, मानेंगे नहीं मानेंगे?
जी जी। जी। जी।
हमारे स्कूल में पंद्रह किलोमीटर के परिधि के बच्चे यहाँ पर आते हैं और ये जो ई रिक्शा चलता है एक दिन में अगर केवल इससे चार्ज हो रहा है, ये केवल सोलर से चार्ज हो रहा है तो आपको साठ सत्तर किलोमीटर बड़े आराम से दे देता है।
जी। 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 जी।
हाँ, जब बहुत क्लाउडी हो जाता है तो दस पंद्रह मीटर है, बाकी जो सोलर प्लांट वाला उससे हम चार्ज करते हैं।
जी।
जो है ग्रिड को तभी चार्ज करते हैं जबकि इस इस महीने में एक महीना पूरा बादल था जो है, बाई चांस छुट्टी था तो हमको कोई लोड नहीं हुआ, लेकिन लोड होता तो हम उससे चार्ज कर लेते हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
और नौकरी की सवाल है, दो लोगों को तीन लोगों को नौकरी दिए थे, दो बच्चे हैं, एक ज़्यादा दिमाग हमारा खर्च कर देखा दिमाग खराब कर जब जाए नहीं जा जनबा, हम कहते भाई हाथ जोड़ते हैं दो हम चलाए जनबा।
तो कुछ जी। जी। हम्म। हम्म।
और लेकिन इस इसमें एक सबसे बड़ी बात है, आप देखे होंगे कि जितने ई रिक्शा हैं, रिसर्च हुआ है, सोलर मॉड्यूल को इसको चपका देते हैं, तो चपकाने से क्या होता है कि उसकी इफिशियंसी कम हो जाती है, बिजली कम पैदा होता है, बात समझ लो।
जी। हम्म। हम्म। जी।
और मैंने दो चीज़ का बदलाव किया है कि इसके इसके सोलर पीस के बीच में गैप हम दे दिया है, तो हवा चलता है, तो हवा से ठंडा होता है तो बिजली ज़्यादा होता है।
हम्म।
और जो ट्रेनों में देखेंगे आप अखबार में पढ़ेंगे कि ट्रेन में सोलर चपका दिए बस में, वो गलत है।
जी। हाँ।
वो थोड़ा सा थोड़ा सा उसमें स्पेस रहता ना तो गाड़ी चलती तो हवा जाता तो उसकी पावर ज़्यादा आता।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इस पर हम पेटेंट भी अप्लाई किए हैं, फ्री में ले हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कम से कम ये कह दे कि भैया जो है ये जी एन तिवारी का यहाँ पर ये आइडिया काम किया, क्योंकि IT में इस पर काम हम लोग किए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो
जी, अगर जो कोई आपके यहाँ से ये सेटअप लेना चाहे, अगर जो ये आप Solar panel का जो आप ये बन रहा है, यहाँ जो भी ऑटो बन रहा है, तो वो किस तरीके से आपसे संपर्क कर सकता है, कैसे ले सकता है और इसको आप कहीं ना कहीं बढ़ावा मिलेगा?
हाँ, हमारा यहाँ पर एक बिजली सोलर वाला एक्सपर्ट है, हमने उसको कहा कि जो लगाना चाहें, अब रफ एंड टफ की बात होती है, आइए यहाँ पर दिखाते हैं आपको।
हम्म। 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 जी।
जो है ये जो रिक्शा देखेंगे, ये रफ
जी।
जी।
ये या तीन तरह के रोड बा।
कहीं ना कहीं ये जो दिखाया जा रहा है कमर्शियल है।
सुनो तो सु, हाँ तीन तरह का रोड यहाँ पर है।
हाँ। हाँ।
एक नेशनल हाईवे है जहाँ पर एकदम स्मूथ है, स्टेट हाईवे है स्मूथ है लेकिन थोड़ा भीड़ है।
हाँ। हम्म। हम्म।
एक है सर्कुलर रोड है, वो उछल काद वाला है। तो उछल काद वाले में ये बहुत सहयोग है, इसमें नीचे से भी हवा जाता है, ऊपर से हवा जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये देखिए बहुत मजबूत है, ये बनाना बहुत आसान काम है जो है।
हम्म। हम्म।
और इससे जो आपको चलेगा तो वो बिजली चार्ज होगा, खड़ा रहेगा तो वो चार्ज होगा, हाँ बादल रहेगा तो नहीं चार्ज होगा।
हम्म।
तो ये रफ एंड टफ का जो बहुत ही बढ़िया जो है मैंने ये सिस्टम है जो है।
इसमें बैटरी भी होगी।
हाँ दूसरा हमने बदलाव किया, यहाँ पर ई रिक्शा में ये कन्वेंशनल बैटरी यूज़ करते हैं लोग।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने केवल एक यहीं पर तिवारी, पता नहीं कौन तिवारी ऑटोमोबाइल से हमने कहा कि हमको लिथियम बैटरी चाहिए।
हम्म लिथियम बैटरी हाँ।
तो lithium battery is the best battery for charging by the solar energy, और उसकी इफिशियंसी भी ज़्यादा होती है, लाइफ भी उसकी ज़्यादा होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी तक तो लोग छः साल लाइफ का हैं, लेकिन हमको उम्मीद है कि अगर सत्तर साठ सत्तर किलोमीटर डेली चले तो उसकी लाइफ दस बरस भी हो सकती है, जिसको कि मैं टेस्ट कर रहा हूँ।
हम्म।
ढाई साल ऑलरेडी हो चुका है।
हम्म तो सारे आपके जो है टेंपू में जो है लिथियम बैटरी ही यूज होती होगी।
हाँ लिथियम बैटरी है, लिथियम बैटरी है।
जी। हाँ।
हाँ तो अगर मान लीजिए छः साल चलता है वो रिपे बैक हो जाएगा।
हम्म। कास्ट भी तो ज़्यादा आता होगा।
तीस पैंतीस हज़ार आता है, मतलब एक ही बैटरी है, एक ही बैटरी है, अड़तालीस वोल्ट की जो है और कुछ बारह तेरह एम्पियर क्या है, जो कि सोलर से चार्ज होता है जो है।
हम्म। हम्म हम्म। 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 हम्म।
और इसमें डीसी है तो डीसी से डायरेक्ट चार्ज होता है, इन्वर्टर की नहीं जरूरत होता है।
हम्म। हम्म।
अब बाकी लोगों में इन्वर्टर की जरूरत होती है तो उससे भी नुकसान हुआ, मतलब इसमें नुकसान नहीं होता है जो है।
हम्म। हम्म। लास्ट में जो देख रहा है उसको क्या कहना चाहेंगे, जो भी लोग देख रहे हैं?
भाई हम तो यही कहेंगे कि सस्ता रोए बार बार महंगा रोए, अरे सस्ता रोए बार बार महंगा रोए, महंगा शुरू शुरू में लगेगा लेकिन अंत में चल करके जो है ई रिक्शा हुआ, Solar energy का यूटिलाइजेशन हुआ, ये सबसे सस्ता है, एनर्जी सेविंग है, इससे इन्वायरमेंट का फ़ायदा है, इसमें इकोलॉजी का फ़ायदा है, इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा है मतलब जो है।
हाँ। जी।
और दूसरी चीज़ स्कूल बना है, ये भी एनर्जी एफिशिएंट बिल्डिंग है।
हाँ।
इसमें आपको देखें ऊंचाई चौदह फीट है, तो लोगों ने कहा कि तीन फ्लोर इसमें बन गए रहे तो हमको हमारा पैसा लगता कि तार पैसा लगता है, तो बनाओ कहीं पहले के बिल्डिंग ऊंचा ऊंचा होता रहा सन जनबा, रोशनदान देख रहे हैं, क्रॉस वेंटिलेशन देख रहे हैं, और गर्मी में आएंगे तो बाहर पैंतालीस पाएंगे तो यहाँ पर बयालीस।
हम्म। जी। जी। जी।
हाँ देखिए इसको अनशील्डेड बोलते हैं, मैंने ये चारों तरफ बंद नहीं है, ऊपर नीचे चलेगा और उसमें केवल अंदर से जाएगा हवा जो है।
हाँ।
और इसमें मजबूत है, ये एल्युमिनियम वाला है, छतवा ना टेढ़ रहला तो एकरा के टेढ़ ना कर सकला, लेकिन एल्युमिनियम वाला ओकर टेढ़ कर सकला। तो मैन्युफैक्चरर जो है अगर इंटीग्रेट कर दे तो देखने में बहुत ब्यूटीफुल लगेगा और बहुत इफिशिएंट होगा जो है, मतलब जो है।
जी। ये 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 जो है ये आप प्लान देखा इनका और Solar energy से किस तरीके से जो है रोज़गार भी मिल रहा है और किस तरीके से जो है अपने वातावरण को शुद्ध भी किया जा रहा है, आमदनी भी बढ़ रही है।
आमदनी बढ़ रहा है।
कहीं ना कहीं कई तरीके की जो है लोगों के पास योजनाएं जा रही हैं, लाभ मिल रहा है इसका। सरकार का भी इस पर सब्सिडी का जोड़ है, चूँकि ये बहुत बढ़िया कदम उठाएं कि एक रूरल एरिया में कुछ लोगों को रोजगार भी मिलेगा और मजबूती भी मिलेगी, बिजली भी कम लगेगी, मीटर का झंझट भी आपका नहीं रहेगा कि बिल आएगी। तो कहीं ना कहीं इनकी एक अच्छी पहल है। आप इनके बारे में क्या आपकी राय, आप कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया दर्ज करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।